हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू मैं चैनल दिनेश पुंच दिजिटल डेरिस तो फ्रेंड्स आज जो वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ ये मेरे चैनल के ट्रेवल रिव्यू सीरीज और प्रोड़क्ट रिव्यू सीरीज दोनों के अंतरग्यत आता है तो आप सोच रहे होंगे कि एक वीडियो दो सीरीज के अंतरग्यत कैसे आ सकता है दरसल में जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि मैं हर साल की तरह इस साल भी अपने फार्म हाउस होशयारपूर एक रोड़ ट्रिप पर जा रहा हूँ लेकिन इस बार एक नई एडिशन की है दोस्तों और वो यह है कि मैं इस रोड ट्रिप पर जाते वक्त साथ-साथ व्लोगिंग भी करता जाऊंगा यानिके ओन रोड वीडियो भी बनाता जाऊंगा अपने पूरे सफर की और इसके साथ-साथ आपको व्लोगिंग के कुछ टिप्स भी दूँगा पिछले वीडियो में मैंने अपने एक्टिवा की डिटेल्ड सर्विस करवाई थी और इस ओन रोड व्लोगिंग के लिए मैंने कुछ समान एमाजॉन से मंगवा रखा था तो फ्रेंड्स वो समान मेरे पास पहुंच चुका है मैं उस समान की अन्बॉक्सिंग और रिव्यू आपको देने जा रहा हूँ अगर आप मेरी चैनल पर नए हो या अगर आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और साथ में दिया गया बेल आइकन क्लिक करें सबसे पहले मुझे ये बॉक्स एमाजोन से मिला है देखिए आप ये है स्टर्ड की हलमट मैंने मंगवाई थी क्योंकि मुझे आन गोड ब्लॉगिंग के लिए एक फुल फेस हलमट चाहिए थी मेरे पास हाफ फेस हलमट स्टर्ड कंपनी की पहले से थी लेकिन क्योंकि मुझे फुल फेस चाहिए थी इसलिए मैंने ये हलमट मंगवाई थी तो फ्रेंड्स देखिए स्टर्ड की ब्रेंडिंग है और यहां पर इसकी साइज दे रखा है 580 मिलिमीटर मतलब लार्ट साइज है इसका दोस्तों और अब हम इसको अन्बॉक्सिंग करते हैं इसकी तो जैसे हम इसको खोलते हैं तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से ये हलमट ये वो हलमट है वाइट कलर में मैंने मंगवाई है हलमट और बहुत बड़िया हलमट है और यहाँ पर देखिए स्टड्स की ब्रेंडिंग हो रखी है आईए सई मार्क ये फ्रेंड्स हमें इसका बेल मिला है और इसके साथ ये हमारी इंफरमेशन बुक्लेट है जिसमें इस हलमट के सभी फीचर्स समझा रखी है तो फ्रेंड्स देखने में ये एक बहुत मजबूत हलमट लगती है एमजन की रेटिंग के हिसाब से इसको 5 में से 4 पॉइंट्स मिले हैं और 227 पॉजिटिव रेटिंग्स मिली है इस हलमट का बज़न 1000 ग्राम है और ये ISI मार्क है और इसके साथ हमें एक साल की मेनफेक्चरिंग वरंटी मिलती है और तो और दोस्तो स्टर्ड्स की ये हलमट पसंद करने का सबसे बड़ी वज़ा थी कि ये मेक इन इंडिया है तो चलिए इसके अंदर देखते हैं दोस्तो इसके अंदर ये देखिए कुशंड पैड्स लगे हुए हैं जोके पहने में बहुत ही आराम दायक हैं इधर हमें air vents दे रखे हैं जोके गर्मियों में प्रयोग होते हैं इससे air ventilation बनी रहती है खर सर्दियों में हैं हम इनको block कर सकते हैं इस helmet को हम एक तरफ रखते हैं और अभ दूसरा product देखते हैं इस box में हमें मिलता है Action Pro का helmet chin mount strap set जो की हर तरह के smartphone, go pro और हर तरह के action cameras के साथ compatible है तो friends देखते हैं इस packet में हमें क्या मिला है इसमें Action Pro का एक mobile holder हमें मिला है उसके बाद ये rubber extra production के लिए इसके बाद ये हमारा chin mount है ये chin mount हमें मिला है उसके बाद ये stainless steel का एक nut है जो के हमारे J hook के साथ हमारे mobile holder को lock करेगा और ये J hook के साथ लगाने के लिए एक angular point है इसके साथ हमें ये इसका invoice मिला है ABS plastic से बना हुआ है जो की एक मजबूत और टिकाव polymer blend है ABS plastic और silicone से बना हुआ ये blend एक अच्छी grip तो देता ही है साथ की साथ ये आपके helmet पर कोई scratch वगएरा नहीं लगने देता जो के nylon blend है जो के इस product को flexibility परदान करता है इसके nuts बनाने के लिए stainless steel 304 का प्रयोग किया गया है जो की इस पर जंग नहीं लगने देता इस set में हमें 6 चीज़े मिलती है एक black helmet chin mount मिलता है और इसके उपर ये J-hook जो मैंने पहले fix कर रखी है इसके अलावा हमें ये mount adapter मिलता है और ये हमारा screw है phone holder और ये phone production band है तो friends चलिए मैं ये chin mount आपको अपनी studs helmet पर fit करके दिखाता हूँ friends देखिए मैंने ये mobile chin mount अपने helmet पर fit कर दिया है अब इसके बाद हम ये mount adapter लेंगे और इस mount adapter को इसके उपर लगाकर इधर से hole में nut tight कर देंगे तो देखिए मैंने ये mount adapter screw के साथ यहाँ पर fit कर दिया है अब हम इसके उपर इस mobile holder को लगा लेंगे तो friends देखिए मैंने इस mobile holder को यहाँ पर fit कर दिया है अब हम इसमें अपने mobile को लगा सकते हैं तो friends stud keys helmet और mobile chin mount की unboxing और review करने के बाद अब मैं आपको वो सारा समान बताता हूँ जो कि मुझे on road vlogging के काम आएगा सबसे पहले दोस्तों मेरे पास मैंने ये amazon से मगवाया है ये angular mobile holder है जो के मेरे bike पर किसी जगा भी fit होकर इससे मैं recording कर सकता हूँ दूसरा दोस्तों ये मेरा ट्राइपॉड गोरिला ट्राइपॉड है विद रिमोट तो इससे मैं जाते वक्त recording के लिए यूज़ कर सकता हूँ आफ्टर देट ये है हमारी एक emergency light है emergency light जो किसी भी situation में handy है तो इसके बाद दोस्तों ये हमारी selfie stick है selfie stick with light selfie stick है यानि के इसमें ये light लगी हुई है और ये हमारी इसको as हम tripod भी यूज़ कर सकते हैं और ये हमारा एक portable mini tripod है तो दोस्तों ये सारी चीज़े मुझे online vlogging में काम आएंगे तो देखिए ये हमारा एक mini tripod है इसके अलावा मेरे पास sony का handy cam है इस वीडियो में इतना ही अब बहुत जल्दी मैं आपके लिए on road vlogging trip की वीडियो लेकर आऊंगा और उसमें मैं आपको vlogging करने के tips भी दूँगा तब तक के लिए धन्यवाद गुड़ बाई